गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास थ्री का करेंगे कंप्यूटर का। कंप्यूटर में देखिए हम लोग का पहला चैप्टर है नो योर कंप्यूटर, ये हम लोग को करना है फर्स्ट unit test में। And then Tux Paint third chapter, first and third हम लोग को करना है। <clears throat> पहला चैप्टर में देखिए मैं आंसर लगा चुकी हूँ, यहाँ आपको आंसर दिख रहा होगा, टिक लगा दिए हैं, पहला दूसरा तीसरा चौथा का सारा। उसके बाद आपको पेज नंबर 11 में देखिए फिल इन द ब्लैंक्स में ऊपर में नंबर वाइज मैंने लिख दिया है, आपको देख रहा होगा सब। उसके बाद देखिए मैच है, उसके बाद है आपका ट्रू फॉल्स, और ये आपका क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन आंसर में क्या है, what is the input processing output cycle, ये पेज नंबर 5 में आपका आंसर दिया हुआ है। पेज नंबर 5 में देखिए यहाँ पे दिया है वर्किंग ऑफ ए कंप्यूटर, यहाँ अ कंप्यूटर से लेके आपका साइकिल तक पूरा आंसर आएगा। पहला का हो गया ये। उसके बाद दूसरा का give two example of hardware, hardware कौन कौन सा चीज़ है, जैसे मॉनिटर हो गया आपका, कीबोर्ड हो गया, ये दो हो गया। उसके बाद what are the, what are the two kind of software, system software and application software. उसके बाद दिया है write the full form of the following abstraction, C P U, A L U, RAM, S M P S, N C U, ये चीज़ दिया गया है आपको चारों। इसका चारों का फुल फॉर्म आपको लिखना है। चारों का फुल फॉर्म मैं आपको बता दे रही हूँ कौन कौन सा पेज नंबर पे है। पेज नंबर 7 में है। पेज नंबर 7 में देखिए यहाँ दिया हुआ है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट पहला, उसके बाद है अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, उसके बाद है कंट्रोल यूनिट, यहाँ 3 दिया गया है। उसके बाद यहाँ देखिए पेज नंबर 8 में दिया है एस एम पी एस, यहाँ पे लिखा हुआ है स्विच मोड पावर सप्लाई, उसके बाद रैम है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये हो गया आपका चैप्टर फर्स्ट का कंप्लीट। उसके बाद आपको चैप्टर थर्ड में खुद से बनाना है। चैप्टर थर्ड आपका टक्स पेंट है, जो हम लोग 2 क्लास में भी किए हैं, 1 क्लास में भी किए हैं। टक्स पेंट में देखिए यहाँ पे द टक टक्स पेंट आपका दिया गया है। टक्स पेंट में कुछ नहीं करना, ज़्यादा आपको मुश्किल नहीं होगा। टक्स पेंट में देखिए पहला का मैंने टिक लगवा दिया है, पहला देखिए टिक लगा हुआ है एक, यहाँ पे दूसरा का लगा है, यहाँ तीसरा लगा हुआ है, तीन ही है आपका, ये तीनों में लगा हुआ है, इसका लास्ट है, देख लीजिए 1 2 और यहाँ इसका ए नंबर है। उसके बाद देखिए फिल इन द ब्लैंक्स में मैंने नंबर लगा दिया है 3 1 4 2 एंड 5, ये सब दिया गया है। उसके बाद है मैचिंग। मैचिंग में आपको देखिए दिख रहा होगा, फर्स्ट है ये, सेकंड है, मैं यहाँ लगा दे रही हूँ, फर्स्ट ही है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, उसके बाद और ये फिफ्थ है। मैंने ये पांचों लगा दिया है। उसके बाद देखिए ट्रू फॉल्स आपको खुद से करना है और आंसर द फॉलोइंग आपको खुद से करना है। अगर नहीं आता है तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। इन केस अगर नहीं आता है तब, क्योंकि ये बहुत आसान सा है टक्स पॉइंट हम लोग टू क्लास में किए हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको, ठीक है। नेक्स्ट, बस यही दो चैप्टर आपको कंप्यूटर में ही, कंप्यूटर के कॉपी में और बुक में दोनों में ही करना है, ठीक है। और कोई अगर दिक्कत होता है, कोई क्वेश्चंस नहीं समझ में आते हो तो आप मुझे नौ बजे से लेके बारह बजे तक के अंदर आप मुझे कॉल कर सकते हैं। Thank you, bye student.